जैसा कि आप लोगों को पता है SSC CHSL 2019 का रिज़ल्ट अभी हाल ही में आया है और मैंने भी इसका एग्ज़ाम दिया था फॉर द पोस्ट ऑफ मतलब चौबीस सौ ग्रेड पे। क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि मैं ऑलरेडी 1900 जीपी की जॉब जॉब में हूँ as a clerk ministry of defence में मैं वर्क कर रहा हूँ। तो जो इसके मार्क्स हैं वो थोड़ा हाई चलेगा इस बार कट ऑफ और मेरे मार्क्स जो हैं वो देखकर आप हैरान रह जाएंगे कि मैं कितने कम मार्क्स से इसमें रह गया। हाँ, इस बार डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट भी नहीं है, इस वजह से कट ऑफ थोड़ी हाई गई है और नंबर ऑफ़ कैंडिडेट भी ज़्यादा है। तो देखेंगे आज मेरे मार्क्स कितने रह गए इस एग्ज़ाम में। पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए भी मैं पास नहीं कर पाया, तो जो है इसके थोड़ा सा दुख है, लेकिन कोई बात नहीं। कई बार ऐसा होता है कि आप जब चीज़ें हारते हैं तो उस समय आपको बुरा लग रहा होता है, लेकिन आपकी ज़िंदगी में हो सकता है कुछ अच्छा लिखा हो, कुछ उससे भी बड़ा लिखा हो। तो इस साल और मेहनत करेंगे और देखते हैं कि भगवान और हमारी किस्मत हमें कहाँ ले जाती है। तो देखते हैं कि इस बार जो है कि कितने मार्क्स रहे, है ना। तो जैसा कि आप मेरा नाम देख पा रहे हैं, ठीक है, बाकी सब चीज़ें मैं ब्लर कर दी हैं, ठीक है। कैटेगरी मेरी you are है, जनरल कैटेगरी से हूँ मैं। जैसा कि आप अगर चैनल पर बहुत दिनों से फॉलो कर रहे हैं तो आप जानते होंगे पहले मैं as a M T S work कर रहा था और अभी राइट now मैं क्लर्क हूँ और मैं अभी आगे की प्रिपरेशन भी कर रहा हूँ CGL के लिए, ठीक है। और ये मेरा लास्ट अटैम्प्ट है, इस बार जो मैं दूंगा उसके बाद फिर मैं कोई एग्ज़ाम नहीं देने वाला, तो इसलिए देखते हैं बाकी, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। देखते हैं हमारे मेरे मार्क्स। तो देखिए गाइज, मेरे लैंग्वेज में इंग्लिश में मेरे मार्क्स थे थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, जो कि बहुत ही बेकार मार्क्स हैं, मेरे को और मेहनत करनी चाहिए थी। और रीजनिंग में भी थोड़ा मार्क्स कम रह गए, फोर्टी एट मार्क्स हैं रीजनिंग में, और दो नंबर कम रह गए। एक क्वेश्चन फिगर काउंटिंग वाला मैंने छोड़ दिया था, मेरे को पता ही नहीं चल रहा था कितनी, मैंने टाइम वेस्ट करना बहुत बेकार है, टाइम कम बच रहा था मेरे पास। हाँ, मैथ्स थोड़ा हार्ड था मेरी शिफ्ट का, चौदह अक्टूबर को मेरा एग्जाम था, इसमें नहीं लिखा शिफ्ट का टाइमिंग, चौदह अक्टूबर हार्डेस्ट शिफ्ट थी मैथ्स की, तो इसलिए मेरा अच्छा स्कोर नहीं आया। जनरल अवेयरनेस में ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव है और रॉ स्कोर अगर आप देखें तो वो वन ट्वेंटी नाइन मार्क्स हैं, है ना। बट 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 नॉर्मलाइजेशन की वजह से, जो कि मेरी हार्ड शिफ्ट होने की वजह से, इसके मार्क्स जो हैं वो इसके कट नॉर्मलाइजेशन का मेरे को थोड़ा फ़ायदा मिला, लेकिन फिर भी क्या फ़ायदा ही मिला, क्योंकि कट ऑफ में जब सिलेक्शन ही ना हो तो उसका फ़ायदा ही क्या। तो जो इसका मेरे, मेरे जो मार्क्स हैं नॉर्मलाइजेशन के बाद के, वो अगर आप देखें तो वो हैं one fifty seven point six six, है ना। तो यानी कि अराउंड वन फिफ्टी एट मान सकते हैं। हम्म, और जो कट ऑफ गई है वो one fifty nine point five two, यानी कि वन सिक्सटी मान सकते हैं, यानी कि जस्ट टू मार्क्स से मैं इस कट ऑफ में रह गया। लेकिन पास भी कर लेता तो फिर मेरे को डिस्क्रिप्टिव में बहुत मेहनत करनी पड़ती, शायद तब भी मेरा पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट ना हो पाता, जो कि रियल फैक्ट है, है ना। लेकिन अगर आप इस तरह समझ रहे हैं कि 160 कट ऑफ डायरेक्ट गई है तो उसके लिए आप थोड़ा टेंशन फ्री रह सकते हैं, आप मेहनत कीजिए, ठीक है।
अब बाकी आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है। अगर आपकी शिफ्ट हार्ड आई तो आपने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट देकर अच्छे नंबर लिया एक सौ तीस के आसपास, तो तीस चालीस नंबर आपको आराम से फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन अब वो आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो लेकिन आप अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट दीजिए, मेहनत कीजिए। और साथ में मैं ये कहूँगा कि आप जो है कुछ और कोर्स या कुछ ऐसा काम करते रहिए कि जो आप एक एज ऑप्शन रख सकें, ठीक है। और आप लगता है कि आप पूरे कॉन्फिडेंट हैं तो कोई ऑप्शन रखिए ही मत, क्योंकि जब ऑप्शन रहेगा तो आप सोचेंगे चल यार ठीक है, इसको एज ए कैजुअली कर लेते हैं, नहीं तो दूसरा ऑप्शन तो है ही हमारे पास। तब बिल्कुल ऑप्शन मत रखिए और अपने ऊपर फेथ रखिए, अपने ऊपर भरोसा रखिए, कोई कुछ भी कर सकता है तो आप भी इसे अचीव कर सकते हैं। Thank you for watching this video, have a awesome day.